पीएफ और ईएसआई रजिस्ट्रेशन एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। आप लोगों में से कई लोगों ने मुझे मैसेज किए कि सर पीएफ और ईएसआई रजिस्ट्रेशन के ऊपर भी एक वीडियो बनाइए। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, पीएफ रजिस्ट्रेशन और ईएसआई रजिस्ट्रेशन। ये क्या होता है, किसके ऊपर एप्लीकेबल होता है, कितने परसेंटेज से पीएफ और ईएसआई काटा जाता है, इनकी ड्यू डेट क्या होती है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या होता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, ये सारी चीज़ें आज हम देखने वाले हैं। तो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। मैं आपका दोस्त सी ए शमसुल आरफीन लाया हूं आपके लिए एक और important lecture ESI and PF registration. और जो हमारा मोटो है वो तो आप लोगों को पता ही है, learn today and earn tomorrow. आज हम सीखेंगे और कल हम पैसे कमाएंगे। तो इसी मोटो के साथ स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो सबसे पहले देखते हैं कि पीएफ किसके ऊपर एप्लीकेबल होता है। तो कोई भी पर्सन जो अपने अंडर 20 या उससे ज़्यादा एम्प्लॉय रखता है तो उसके ऊपर ये ऑब्लिगेशन होता है कि उसको, उसको पीएफ एक्ट में अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, अपनी ऑर्गेनाइजेशन को पीएफ में रजिस्टर करवाना होता है। तो अगर आपके 20 या उससे ज़्यादा एम्प्लॉय हैं तो आपको भी करवाना होगा पीएफ एक्ट में रजिस्ट्रेशन। अब बात करते हैं ईएसआई रजिस्ट्रेशन की। पीएफ में जो लिमिट है एम्प्लॉय की वो है 20 और ईएसआई में जो लिमिट है वो है 10। तो अगर आपकी फैक्ट्री या इस्टेब्लिशमेंट में 10 या उससे ज़्यादा एम्प्लॉय हैं तो फिर आपको ईएसआई में भी अपने आप को मैंडेटरीली रजिस्टर करवाना होगा। जैसे ही आपके एम्प्लॉय 10 से ज़्यादा होंगे वहाँ से विद इन 15 डेज, 15 दिनों के अंदर अंदर आपको ईएसआई में अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। तो पीएफ की जो लिमिट है वो है 20 एम्प्लॉय और जो ईएसआई, ईएसआईसी की जो, अ, लिमिट है वो है 10 एम्प्लॉय। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं आगे। चाहे पीएफ का रजिस्ट्रेशन हो और चाहे ईएसआई का रजिस्ट्रेशन हो, इन दोनों ही रजिस्ट्रेशन में कुछ डॉक्यूमेंट्स लगते हैं जो कॉमन है। आइए देखते हैं। सबसे पहले अगर आपकी फैक्ट्री है तो आपका फैक्ट्री एक्ट में रजिस्ट्रेशन होगा, तो उसका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। अगर शॉप, छोटी मोटी शॉप है, छोटा मोटा काम है, तो शॉप एंड इस्टेब्लिशमेंट एक्ट का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, लेबर एक्ट का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। उसके अलावा आपका जो, अ, जो भी आपकी फर्म है, जो आपकी कंपनी है, वो जहाँ भी रजिस्टर्ड है तो उसका, अ, कंपनी रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट, पार्टनरशिप फर्म है तो partnership deed, GST certificate, company है तो उसका मेमोरेंडम आर्टिकल, जहाँ पर आपका बिजनेस है वहाँ का जो एड्रेस है उसका जो प्रूफ होता है, नॉर्मली, नॉर्मली जो अभी तक हम लोग देखते आ रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल, प्रॉपर्टी टैक्स की कॉपी, रेंट एग्रीमेंट, ये सारी चीज़ें, ठीक है। और लिस्ट ऑफ एम्प्लॉय, जितने भी आपके एम्प्लॉय हैं उनकी पूरी लिस्ट आपके पास होनी चाहिए। उसके अलावा सभी एम्प्लॉयज़ का पैन कार्ड वगैरह, उसका एड्रेस प्रूफ आपके पास होना चाहिए। कंपनी का जो बैंक अकाउंट है उसका कैंसिल चेक आपके पास होना चाहिए। अगर कंपनी है तो लिस्ट ऑफ डायरेक्टर और लिस्ट ऑफ शेयर होल्डर होना चाहिए।
और सारे एम्प्लॉयज़ की अटेंडेंस का रिकॉर्ड आपके पास होना चाहिए। तो ये वो कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, अगर आप पीएफ और ईएसआई में रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए जा रहे हैं तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। अब बात करते हैं वेज लिमिट की, सैलरी लिमिट की। तो देखिए, पीएफ काटने की जो लिमिट है वो है फिफ्टीन थाउजेंड या उससे कम। मतलब अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी फिफ्टीन थाउजेंड से ज़्यादा है, फॉर एग्जांपल ट्वेंटी थाउजेंड, तब भी उसका जो पीएफ कटेगा वो ऑप्शन है कि आप पंद्रह हज़ार पर ही काट सकते हैं। तो जो पीएफ आपका कटेगा वो पंद्रह हज़ार तक की सैलरी पर ही कटेगा। अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी फिफ्टीन थाउजेंड से ज़्यादा है तो भी उसका जो पीएफ कटेगा वो फिफ्टीन थाउजेंड पर ही काटा जाएगा। उसी तरह ईएसआई की जो लिमिट है वो है ट्वेंटी वन थाउजेंड। उन्हीं एम्प्लॉय का ईएसआई काटना है जिनकी सैलरी इक्कीस हज़ार या उससे कम है। इक्कीस हज़ार से ऊपर वाले एम्प्लॉय ईएसआई में कवर नहीं होते हैं। तो ये दो लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हमेशा याद रखिए। पीएफ की लिमिट है फिफ्टीन थाउजेंड और ईएसआई की लिमिट है ट्वेंटी वन थाउजेंड। पीएफ में अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी फिफ्टीन थाउजेंड से ज़्यादा भी है तब भी उसका पीएफ फिफ्टीन थाउजेंड पर ही कटेगा। और ईएसआई में अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी ट्वेंटी वन थाउजेंड से ऊपर है तो वो ईएसआई में कवर नहीं होता है, उसका ईएसआई नहीं काटा जाएगा। चलते हैं आगे, जो ईएसआई काटने की जो रेट है उसकी बात कर लेते हैं। तो देखिए, ईएसआई चार परसेंट कटता है, आपकी बेसिक सैलरी का चार परसेंट ईएसआई कट जाता है। उसमें से जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन होता है वो होता है थ्री पॉइंट टू फाइव परसेंट और एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होता है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। अगर आपकी सैलरी है ट्वेंटी थाउजेंड तो आपकी सैलरी का थ्री पॉइंट टू फाइव परसेंट वो जो है आपका एम्प्लॉयर जमा करेगा और पॉइंट सेवन फाइव परसेंट आपकी सैलरी से कटेगा। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं कि अगर आपकी सैलरी है फिफ्टीन थाउजेंड तो एम्प्लॉयर अपनी जेब से थ्री पॉइंट टू फाइव परसेंट यानी कि फोर एट सेवन पॉइंट फाइव इतना जमा करेगा और आपकी सैलरी से पॉइंट सेवन फाइव परसेंट यानी कि वन वन टू पॉइंट फाइव इतना आपकी सैलरी से कटेगा। तो टोटल छः सौ रुपये ई एस आई का कंट्रीब्यूशन चला जाएगा। तो जो टोटल कंट्रीब्यूशन का जो रेट है वो है चार परसेंट। आई होप क्लियर हो चुका होगा। कंट्रीब्यूशन जो काटा जाता है सैलरी से वो नेक्स्ट मंथ की 15 से पहले पहले हमें डिपॉजिट करना होता है। जैसे अभी अप्रैल का मंथ चल रहा है तो अप्रैल का कंट्रीब्यूशन फिफ्टीन मई तक हमें डिपॉजिट करना है और जो मई का होगा वो 15 जून, जून का 15 जुलाई, जुलाई का 15 अगस्त एंड सो ऑन। तो जिस भी मंथ का ईएसआई कट रहा है वो नेक्स्ट मंथ की विद इन 15 तक हमें डिपॉजिट करना होता है। ठीक है सर। इसके अलावा ईएसआई का सिक्स मंथ में एक बार रिटर्न जाता है, ठीक है। तो छः छः महीने में रिटर्न जाते हैं, साल में दो रिटर्न जाते हैं। ड्यू डेट क्या होती है? इलेवेंथ ऑफ मे और इलेवेंथ ऑफ नवंबर। ये है ई एस आई सी के रिटर्न की ड्यू डेट, ठीक है फ्रेंड्स। आगे चलते हैं और अब बात करते हैं पीएफ के कंट्रीब्यूशन के रेट की। तो पीएफ जो काटा जाता है वो काटा जाता है ट्वेल्व परसेंट से। जितना आपकी सैलरी से कटता है उतना ही एम्प्लॉयर अपनी जेब से जमा करता है, यानी कि बारह परसेंट पी एफ कटता है। तो इन बारह परसेंट में eight point three three percent होता है किसका? ई पी एस का, एम्प्लॉय पेंशन स्कीम का, और three point six seven percent होता है वो प्रोविडेंट फंड का होता है, जो एम्प्लॉयर बारह परसेंट होता है, और जो एम्प्लॉय का बारह परसेंट होता है वो पूरा का पूरा पीएफ का पैसा होता है। आइए इसको भी एक एग्जांपल से समझते हैं। अगर आपकी सैलरी है बारह हज़ार, तो जो आपकी सैलरी से बारह परसेंट यानी कि वन फोर फोर ज़ीरो कटेगा, वो पूरा पूरा कहाँ जाएगा? पीएफ में जाएगा। लेकिन जो एम्प्लॉयर अपनी जेब से जमा करता है उसका eight point three three percent यानी कि triple nine point six zero ये जाएगा ईपीएस में, पेंशन स्कीम में, और थ्री पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट यानी कि four four zero point four zero ये जाएगा पीएफ में। तो जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन होता है उसमें दो पार्ट होते हैं, पेंशन का और पीएफ का, और जो एम्प्लॉय की सैलरी से कटता है वो पूरा पूरा जाता है पीएफ में। यहाँ तक आई होप चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर किसी चीज़ में कोई कन्फ्यूज़न है तो comment सेक्शन में मुझसे ज़रूर पूछिए। जो ड्यू डेट होती है पीएफ रिटर्न की वो भी एक महीने में दो होती है। मतलब पीएफ के पेमेंट की ड्यू डेट भी क्या क्या होती है? फिफ्टीन डे ऑफ नेक्स्ट मंथ, और वही पीएफ के पेमेंट की डेट भी है और वही पीएफ के रिटर्न की ड्यू डेट भी है। तो रिटर्न और पेमेंट दोनों हमें नेक्स्ट मंथ के फिफ्टीन से पहले पहले कर देना होता है, ठीक है। और यही वो रीज़न है कि मैं बता रहा हूँ कि पीएफ और ईएसआई भी GST की तरह ही एक अर्निंग अपॉर्चुनिटी है। हम GST का रजिस्ट्रेशन करवाते हैं और वहाँ पर भी हमने क्या देखा था, हर मंथ हमें GST का रिटर्न फाइल करना होता है, तो हमारी रिकरिंग नेचर की इनकम होती है। तो पीएफ और ईएसआई के क्लाइंट भी अगर आप बनाते हैं तो वहाँ भी देख, अभी आपने देखा कि ईएसआई का जो कंट्रीब्यूशन होता है वो भी हर मंथ जाता है और पीएफ का पेमेंट और रिटर्न ये भी हर मंथ जाता है। यानी कि अगर आपने पीएफ और ईएसआई के क्लाइंट भी बना लिए तो हर मंथ आपको रिकरिंग नेचर की इनकम होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो GST के क्लाइंट भी बनाइए और कोशिश करिए पीएफ और ईएसआई के क्लाइंट भी ज़रूर बनाइए। इसके अलावा पीएफ का एक एनुअल रिटर्न भी जाता है, वो जाता है हर साल ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल तक, ठीक है। तो अभी आज तेरह तारीख है, जो पिछले साल का जो भी एनुअल रिटर्न है पीएफ का वो, वो कब तक जाएगा? ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल तक, ठीक है। अगर आप पी ए, मतलब पीएफ को देर से जमा करते हैं तो डिले पेमेंट का इंटरेस्ट लगता है twelve percent per annum for each day of default, ठीक है फ्रेंड्स।
जो ईएसआई रजिस्ट्रेशन जो हमारी सैलरी से पॉइंट सेवन फाइव परसेंट कट जाता है, तो इसका बेनिफिट क्या होता है? तो देखिए, ईएसआईसी एम्प्लॉय का जो ईएसआई कटता है, ठीक है, तो उसका बेनिफिट ये होता है कि सिकनेस, जो सिकनेस बेनिफिट होता है द रेट ऑफ सेवेंटी परसेंट, ठीक है, वो उसको मिलता है। कोई काम करते समय उसको चोट लग जाती है या, या वो बीमार पड़ जाता है या उसका कोई इलाज होता है तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। उसके खुद का मेडिकल बेनिफिट उसको मिलता है, उसके फैमिली भी इसमें कवर होते हैं। कोई वुमेन है जो प्रेग्नेंट है, उनको मैटरनिटी लीव में जो पेड लीव मिलती है वो उसका बेनिफिट मिलता है। इफ़ फोर्थ पॉइंट क्या कह रहा है, if the death of employee happens while on work तो 90% of the salary is given to his dependent in the form of monthly payment after the death of employee. समझ रहे हैं आप, अगर किसी की सैलरी पचास हज़ार है और उसकी डेथ हो जाती है काम करते हुए, तो पचास हज़ार का नाइन्टी परसेंट हर मंथ जो डिपेंडेंट है उसको मिलता है। तो ये बेनिफिट होता है, ठीक है। और जो फ्यूनरल एक्सपेंस होते हैं वो भी इसमें कवर होते हैं, ओल्ड एज मेडिकल केयर होता है वो भी इसमें कवर होता है। तो ईएसआई के बहुत बेनिफिट्स होते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे। अब आ रहा है सबसे इम्पॉर्टेंट कि सर PF ESI का रजिस्ट्रेशन करना कैसे है। पहले पीएफ रजिस्ट्रेशन के लिए अलग वेबसाइट थी और ईएसआई रजिस्ट्रेशन के लिए अलग वेबसाइट थी, लेकिन गवर्नमेंट ने हमारी सुविधा के लिए एक कॉमन पोर्टल बना दिया, कॉमन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस बना दी। तो इस वेबसाइट को आप नोट कर लीजिए, registration dot Shram Suvidha dot G O V dot in. P F E S I दोनों को, दोनों की जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कॉमन है, डॉक्यूमेंट्स इंफॉर्मेशन सब कॉमन जाती है और दोनों का रजिस्ट्रेशन मिल जाता है, मतलब प्रोसेस एक और रजिस्ट्रेशन दो। तो अब हम अगले पार्ट में इस वेबसाइट पे जाएंगे और प्रैक्टिकली स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे कि पीएफ और ईएसआई का रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है। आज हम लोग यहीं तक रखते हैं, अगले लेक्चर में देखेंगे रजिस्ट्रेशन स्टेप्स। वीडियोस अच्छे लग रहे हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।